आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे क्या आप अपने केम्प्यूटर में कॉन नाम से कैसे फोल्डर बना सकते हैं कॉन नाम से, PRN नाम से, LPT12, LPT9, COM12, COM9 ये सम नाम से केम्प्यूटर में फोल्डर कैसे बनाया जाता है हाई फ्रेंट्स मेरा नाम दीपक है और सुवागत आपका मॉडरन केम्प्यूटर के यूट्यूब चैनल में तो चलिए स्टार्ट करते हैं इससे पहले यूट्यूब में ऐसे धेर साड़े वीडियो हैं जिसमें ये दिया गया है, ये दिखाया गया है कि केम्प्यूटर में कौन नाम से फोल्डर नहीं बन सकता है लेकिन मैं आपको आज बताने बाला हूँ कि आखिर ये क्यों नहीं बनता है और कैसे बनेगा तो चलिए दिखाते पहले आपको ये बनता नहीं है स्टार्ट राइट किलिक कियें पहले स्टार्ट करने के लिए फिर नियू में आए फोल्डर और यहां पर हम लोग टाइप करेंगे सी ओ एन कॉन यह नहीं बनेगा बता रहा है इस पेसिफेल्ड डिवाइस नेम इस इन्वैलेट मतलब यह नाम आपने जो चूज किया है फोल के लिए रिजर्व है आप यह सब नाम का यूज नहीं कर सकते अपने फोल्डर के लिए तो अभी हम लोग इसको बनाएंगे कैसे वह आज सिखेंगे देखिए नहीं बना चलिए बनाने का पहला तरीका है सी ओ एन कॉन अल्ट टू फाइप फाइप तो यह करता है क्या कॉन नहीं बलकि कॉन इस पेस नाम से बनाता है देखिए दिखाते हैं आपको किलिक किये एप टू से रिनेम यह तो फिर राइट किलिक करके रिनेम पीछे वाले क्लास में यानि पीछले क्लास में बताये थे हम आपको कि आप भी ना नाम का फोल्डर कैसे बनाएगा वो तरीका था फोल्डर पे जब आपका नाम पूछे तो अल्ट के साथ 255 प्रेस करना है तो उसे होता है क्या लास्ट में एक स्पेस जोर देता है अल्ट 255 से जैसे आप देख रहे हैं सीओ एन कौन और एक स्पेस है यह कौन नहीं वल्कि कौन स्पेस बना तो हमारे वीडियो को अभी आप देखते रहें कौन नाम का एक्चुली में फोल्डर बनाएंगे के से वो भी आप लोग को बताएंगे यानि यह तो कौन इस पेस रहा कौन यानि सिर्फ कौन नाम से फोल्डर के से बनाएंगी वह भी आभी आप लोग को सिखाए जाएगा चलिए दूसरा चेक करते न्यू फोल्डर में आएं जैसे पी आर एन नहीं बन रही है इसको हम लोग PRN देके ALT 25 करें 255 हो गया राइट किलेक NEW FOLDER NUL ALT 255 ये देखे बन चुका है ये बना ALT 255 के साहिता से यानि जैसे कौन बना है तो कौन स्पेस PRN बना है तो PRN स्पेस NUL बना है तो NUL स्पेस नाम से बनाए तो चलिए हम लोग सीखते हैं अब सिर्फ और सिर्फ CON नाम से FOLDER कैसे बनाते हैं इसको हम लोग डिलीट कर देते हैं तीनों को एक्चोली होता है क्या Windows Software जो है चाहे Windows XP हो, 98 हो, 7 हो Vista हो, 8 हो, 8.1 हो या Windows 10 हो ये सब Windows को यानि कोई भी Windows हो Windows को ये permission नहीं है कि कौन नाम का FOLDER बना सकते हैं ये डिलीट कर सकते हैं लेकिन हाँ, हम लोग का जो old operating system रहा है यानि जो अभी भी powerful कह रहाता है आप लोग समझ सकते मैं किसके बारे में बोल रहा हूँ यानि DOS, DIGS operating system, command promote CMD इसके थुरू आप कौन नाम का folder बना सकते हैं चाहिए आपको desktop पे बनाना हो ये किसी drive में बनाना हो तो चलिए start करते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको start search में लिखना होगा cmd ये आपका command आ चुका है command promote ये तो start all programs AC series में आपको मिलेगा command promote तीसरा तरीका start run में जाएंगे यहां लिखेंगे cmd ये आपका open हो चुका है ये computer का old operating system है तो चलिए बनाते हैं हम लोग यहां folder सबसे पहले हम लोग यहां d drive के अंदर बनाते हैं जैसा आप देख रहे हैं पहले से कौन बना होई ना चलिए इसको हम लोग delete करते हैं जैसा कि अभी कुछ दर पहले मैं आपको बोला कि ये folder अगर windows बना नहीं सकता है तो इसको power नहीं है कि इसको delete भी कर सके चलिए इसको हम लोग delete करने के लिए सीखेंगे बाद में अभी e drive में बना लेते हैं हम लोग e drive में बनाने के लिए जबसे पहले आपको यहां लिखना होगा md md का मतलब होता है m for make d for directory make मतलब बनाना directory मतलब होता है folder चलिए md दीए double slash dot double slash md double slash dot double slash e के अंदर अगर आपको बनाना है तो यहां देना होगा e clone slash यानि e के अंदर क्या बनाना है con तो con लिख दिये और inter दबा दिये यह con नाम से folder e के अंदर बन चुका है चलिए चेक करते हैं computer में है localdix e देखे यहां आपका con नाम का folder ready है चलिए इसको हम लोग delete करते हैं यह आपका delete नहीं होगा देखे delete keyword से delete button दबाए है यह delete नहीं होगा cannot find this item बतागा यह delete होगा ही नहीं चलिए उसको cancel कर देते हैं अगर आपको delete करना हो तो मैंने पहले ही आपको बोला कि windows को नहीं power है यानि windows software इसमें windows 7 computer पर right click properties देखे windows 7 ultimate यानि यह windows software जो है इसको power नहीं है कि यह con नाम का folder बना सके और delete कर सके अगर डॉस से आप बनाए हैं तो डॉस से आप delete भी कर सकते हैं बनाने के लिए md लिखना परता है यानि make directory और delete करने के लिए आपको rd लिखना होगा यानि remove directory remove folder तो rd double slash dot double slash e colon slash यह लिखना जरूरी नहीं है अब rd लिखिए उसके बाद आप right arrow दबा दिए keyboard में 4 arrow होता है अब down left right arrow वाला जो button होता है तो इसमें से आप right दबा दिजिए या तो आप देखके same to same लिख दिजिए rd के बाद ये उपर वाला देखिए नीचे वाला same है यहाँ पे md है तो यहाँ rd हो गया बाद की सब सेम है तो same to same आप उतार भी सकते हैं यह तो keyboard से right arrow दबा दिजिए उसके बाद inter press करना है यह देखिए आपका delete हो चुका होगा यहाँ से हट चुका है अब हम लोग सीखेंगे कि यह कौन नाम का folder desktop पर कैसे बनाते हैं चली देखते हैं तो सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि desktop आखिर है कहाँ कहना ही का मतलब computer में जितना साड़ा icon हो या जो भी programs हो उसका कोई ना कोई एक निस्स प्लेस होता है जगा होता है तो उसी तरह desktop का भी अपना एक location है तो desktop जो होता है C के अंदर users file के अंदर user name जो भी है आपका उस user name के अंदर desktop होता है चली दिखाते हैं आपको तो computer open करना है आपको सबसे पहले उसके बाद local disk local disk C में जाना है local disk C में आने के बाद यहां users को किलिक करना है और आपके computer में जितना भी users बना होगा उसका यहां पर आपको list show करेगा list दिखने लगेगा तो चलिए मेरा भी user current user है modern देख सकते हैं आप यहां start को किलिक करके modern है तो modern को हम लोग open कर लेते हैं उसके बाद किसका location जाना है आपको desktop का तो desktop को double किलिक करके open कर लेना है देखे डेक्शोप पर जितना item है जो भी icon है program का वो सब यहां पर दिख रहा है उसके बाद आपको इसको combo box बोला जाता है इस box को तो combo box में आपको किलिक कर लेना है देखे आपको location दिखा दिखा दिया desktop ठीक है आपको इसको याद कर लेना है यह तो कहीं पर लिख लेना है यह तो आप side कर लिजिए यह तो इसको आप copy paste कर सकते है जैसे किलिक किये इसको copy कर लिए हैं लेकिन यह डॉस में paste नहीं होगा copy कर लिए आप दूसरे किसी text editor में इसको paste करके रख सकते हैं देखने के लिए चलिए paste कर दिए आप यहां से देख के कर सकते हैं हमको तो याद है मैं इसी तरह करते हैं इसको close कर दिए । चलिए md double slash dot double slash desktop पर बनाना है तो desktop है c के अंदर c clone slash c के अंदर अब कहा users user नहीं धियान देना है user users users है s लगा हुआ है उसके बाद clone यह sorry slash users के अंदर जो भी आपका user name है मेरा user name है modern देखे जैसे आप देख रहे हैं याँ सामने में c के अंदर फिर यहां से उतार देना है आपको same to same सिर्फ आपको last में desktop जोरना पड़ेगा c के अंदर users users के अंदर modern आप यहां से भी देख के लिख सकते हैं modern के अंदर क्या है desktop है desktop पे बनाना है आपको con c o n con देखे नहीं आया बन चुका है लेकिन आया नहीं एक बार आप refresh कर लिजेगा यह folder आपका repair हो जाएगा आ चुका है अब इसको delete करके भी दिखाते है आपको यह delete नहीं होगा देखे नहीं होगा यह delete try again, try again नहीं ही आएगा हमेसा इससे पहले मैं आपको without यानि delete permission चीनने वाला folder यानि ऐसा folder बनाने के लिए प्रमिशन चील देते तो फोल्डर आपका डिलीट नहीं होगा अगर आप लोग नहीं जानते नहीं सिखे हैं तो आप हमारे चैनल में वो पीछे बाला जाके वीडियो देख सकते हैं जो कि Windows 7 class के अंदर यानि MS Windows playlist के अंदर आपको मिल जाएगा चलिए यह कौन नाम से बना अब दूसरा नाम से बनाते हैं राइट अरो दबाते हैं same to same repeat हो जाता है right arrow दबाने से चलिए यहां पर नाम देथते हैं PRN देखे फिर आइट दबाते हैं यहां पर द नाम देथते हैं लोग NUL देखे रिफ्रेस करते हैं सब आपेर हो जाएगा सब आ जाएगा आ चुका हैं यह भी डिलीट नहीं होगा अब इसको हम लोग रिमूब करते यानि डिलीट करते तो डिलीट बिंडो से नहीं होगा लेकिन आप डॉस से बनाए हैं तो यहां से आप डिलीट कर सकते हैं सिर्फ आपको फिर से वही कमांड देना होगा अब इसको अब आपको रिपीट करना होगा देखिया आड़ी राइट अब कितना लिखेंगे बार बार राइट अब तो अब तो आड़ी भी नहीं लिखना पर रहेगा क्योंकि एक बार लिख चुके हैं नाम चेंज कर देते लास्ट पी आर एंट फिर राइट दबाएं पि प्रिय यहाँ पर सी ओन आपको की आपको हमेशा अपने दिमाग में रखना हो बहला पहला टिप से क्या आपको हमेशा यह धियान में रखना होगा कि आपको user नहीं लिखना है बलकि users लिखना है इस लगाना है दूसरा यह आपको धियान में रखना है कि आपके computer का जो भी username है वो देना है ऐसा नहीं कि हम modern दिए आपको भी modern ही use करना है यह नहीं होता है आपको modern नहीं देना है क्योंकि मेरे computer के user का नाम है modern अगर आप modern दे के use करते हैं, modern दे के बनाते हैं तो आपका नहीं बनेगा folder आपके computer का जो भी username है, system1 system2, या मान, सुमान राजेश, जो भी आप अपना username रखे हुए हैं, वो आपको username यहाँ पर type करना होगा इसके बदले start, आपको username जानना हो अपने computer का तो start को click कीजिए और यहाँ से आप username देख सकते हैं या तो direct desktop पर भी देख सकते user file में, कि आपके computer का username क्या है जैसे example के लिए एक फिर बता देते हैं, md double slash dot double slash चलिए इसको repeat कर लेते हैं देखे, users नहीं user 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 yu user sorry, y बोल दिये थे users, user नहीं बलकि users देना है s लगाना है, फिर यहाँ slash, उसके बाद जो भी आपके computer का username है वो देना है यहाँ पर, मेरा computer का username modern है तो modern दिये यहाँ पर right, अब देखे, यह folder बन गया है तो यह बात आपको हमेशा धियान कि आपके computer का जो भी username है, वो type करना है आपको, ना कि modern लिखना है, ओके बाहर जाना हो, तो यहाँ ex, it, exit लिखके भी बाहर जा सकते enter दबा के यहाँ से भी close कर सकते हैं तो friends, कैसा लगा आपको यह वीडियो, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अभी तक अगर आप लोगों ने अमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्द से जल्द चैनल को subscribe कर लें क्योंकि इस चैनल में आपको केंप्यूटर और मॉइल्च रेलेटेड धेरो सारे टिप्स और ट्रिक्स सिखने को मिलेंगे जो की बिलकुल फिरी है और हिंदी में है watch and learn thank you for watching